हेलो दोस्तों, welcome to ignou Study Adda. तो आज हम स्टार्ट करने जा रहे हैं एक नया लैंग्वेज java. java आपके BCA और mca दोनों में एक एक सब्जेक्ट के तौर पे यूज़ होता है। तो आई होप कि ये दोनों के लिए बेनिफिट करेगा। तो आज हम java के इंट्रोडक्शन के बारे में पढ़ेंगे कि बेसिकली java क्यों आया और java के पीछे क्या थोड़ी सी हिस्ट्री है या फिर क्या कैसे java बना, तो ये सारी चीज़ों के बारे में कि बेसिकली java को बनाया किसने और ये सारे इंट्रोडक्शन इसमें हम देखेंगे। तो बेसिकली अगर कोई आपसे पूछे कि आ, कि java का इंट्रो, तो ये सारी चीज़ें हम अपने इस वीडियो में कवर करेंगे। तो आइए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले java. java का इनिशियल नेम था हमारा ओक, जो कि ओक एक नेशनल ट्री है इसका यूएसए का, ठीक है। java को बनाने वाला कौन था? सन माइक्रोसिस्टम। सन माइक्रोसिस्टम ने java को बनवाया, ठीक है। अब सन माइक्रोसिस्टम की बात आती है तो सन माइक्रोसिस्टम तो एक कंपनी है, तो इसके कुछ एम्प्लॉयज थे जो कि ग्रीन टीम के नाम से जाना जाता था। तो ग्रीन टीम का जो उसमें टीम को लीड कर रहे थे उनका नाम था जेम्स गॉसलिंग। तो जेम्स गॉसलिंग को ही फादर ऑफ java के नाम से जाना जाता है। तो 1990 में माइक्रो सन माइक्रोसिस्टम ने 1990 में स्टार्ट किया java के डेवलपमेंट को। तो डेवलप करते करते देन 1995 में देन हमारा java बन के रेडी हुआ। तो सबसे पहले इसका नाम रखा गया ओक। ओक उस वक्त रखा गया, उन्हें ये नाम अच्छा लगा। ओक वहाँ के एक नेशनल ट्री का नाम था। लेकिन प्रॉब्लम ये हुई कि जब भी आप कोई नाम रखते हो तो उसको रजिस्टर्ड कराना पड़ता है। तो जब इन्होंने रजिस्टर्ड कराने का सोचा तो वहाँ पे क्या हुआ था, ये ओक टेक्नोलॉजीज पहले से ही रजिस्टर्ड था, सो इन्हें फिर वो नाम चेंज करना पड़ा। तो इन्होंने ओक को चेंज करके इसका नाम java किया। देन जब जब वो नाम को चेंज कर रहे थे तो उनके पास में काफ़ी सारी वहाँ पे ऑप्शंस थे, तो उनमें से सबसे ज़्यादा वोट java के नाम को मिला, ठीक है। तो सभी टीम मेंबर्स ने सबसे ज़्यादा वोट java को दिया, देन java को चूज कर लिया गया। java एक वहाँ पे एक ऐसा आइलैंड है और वहाँ पे एक कॉफ़ी है, एक कॉफ़ी का नाम वहाँ पे java है, उसी पे इसका नाम इन्होंने java रख दिया।
फिर java को वहाँ पे रजिस्टर्ड कराया गया। अब आते हैं कि ठीक है, ये हमारा लैंग्वेज बन गया, java बन गया, लेकिन इसकी शुरुआत कैसे हुई थी? तो इनिशियली इसको जब स्टार्ट किया गया था तो इसको डिजिटल डिवाइसेस के लिए स्टार्ट किया गया था। डिजिटल डिवाइसेस किस सेंस में? जैसे कि आपका जो सेट टॉप बॉक्स है, जैसे टीवी है जो आपके घरों में चलता है, तो 1990 में इन्होंने ऐसा ही कुछ करने का सोचा था जो कि अभी हम आजकल अपने घरों में यूज़ कर रहे हैं। उस वक्त के लिए ये टेक्नोलॉजी काफ़ी नई थी क्योंकि लोगों के माइंड में ऐसा कुछ था ही नहीं। देन क्या हुआ, डेवलप होते होते उनमें होने कई सारे इतने उसमें फीचर एक्स्ट्रा डाल दिए कि वो एक प्रोग्रामिंग लैंग्वेज की तरह बिहेव करने लगा more than set top box. ठीक है, तो लेटर बाद में उसको चेंज किया गया और उसकी क्वालिटीज बढ़ा के उसे एक प्रोग्रामिंग लैंग्वेज का रूप दे दिया गया। तो java ऐसे आपका एक स्टार्ट किसी और चीज के लिए हुआ था, बट वो फाइनली आपका एक प्रोग्रामिंग लैंग्वेज बन के रेडी हो गया। ठीक है, अब आते हैं कि java के वर्जन कितने आए। java के काफ़ी सारे वर्जन आए, वन है, one point two, one point three, four, five, six, ऐसे करके जो अभी लेटेस्ट वर्जन है java का वो java एस ई टेन है। ठीक है, java स्टैंडर्ड एडिशन टेन, जो कि आपका 20 मार्च 2018 को रिलीज हुआ था। ठीक है, अब आते हैं हमारा नेक्स्ट हमारा टॉपिक क्या है जो कि समझना है हमें कि जब c language को सारी लैंग्वेजेस का मदर लैंग्वेज बोला जाता है तो java उससे बेटर कैसे है? हर एक लैंग्वेज सी का यूज करके बना है, तो java उससे बेटर कैसे हो गया? हर एक चीज में आपने सुना होगा कि java बहुत अच्छा है, java बहुत सेफ है, java मतलब काफी सारे इसके फीचर्स बताते हैं कि java हर एक तरह से सी से बेटर है। है तो कैसे, क्या रीजन है? तो उसी चीज को देखेंगे हम लोग इस क्वेश्चन में। तो पहला है मेरा पॉइंट, सी आपका एक लैंग्वेज है, कौन सा आपका है? प्रोसीजरल लैंग्वेज। ठीक है, और java आपका ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड लैंग्वेज है। अब दोनों में डिफरेंस क्या है? अगर मैं एक सिंपल सी भाषा में बात करूं तो जैसे ये लाइन बाय लाइन लिखा हुआ है, ठीक है, तो अगर आपको सी की कोडिंग करनी है या, या सी का जो कोड चलेगा वो हमेशा ऐसे लाइन में चलेगा।
बट अगर मैं java की बात करूं तो कोडिंग तो लाइन से ही लिखी होगी, लेकिन हम जहां मर्जी उसे वहां से कॉल कर सकते हैं, चाहे यहाँ से कॉल कर लें, यहाँ से कॉल कर लें, यहाँ से कॉल कर लें, वो कहीं से भी वैल्यू उठ के हमें मिल जाएगा, उसे लाइन बाय लाइन चलने की ज़रूरत नहीं है। ठीक है, दूसरा है सिंपल सा पॉइंट, ये सी मेरा मिडिल लेवल लैंग्वेज है और ये मेरा हाई लेवल लैंग्वेज है। आते हैं नेक्स्ट पॉइंट पे कि सी सपोर्ट करता है पॉइंटर को और java सपोर्ट नहीं करता पॉइंटर को। ये एक बहुत बड़ा पॉइंट है कि सी अपने कोई भी वैल्यू को एड्रेस दे सकता है पर java नहीं देता। अब इसका रीजन क्या हो सकता है? ऐसा क्या रीजन था कि सी के इतने इम्पोर्टेंट जो एक पॉइंटर है, काफी इम्पोर्टेंट माना जाता है, उसको java ने अपने प्रोग्रामिंग लैंग्वेज में जगह ही नहीं दी? या फिर या तो ये अच्छा नहीं था, या तो फिर इसमें कुछ ना कुछ कमी होगी तभी इसको java ने जगह नहीं दी। तो इसका रीजन ये है कि सी का जो पॉइंटर है वो किसी भी लैंग्वेज की सिक्योरिटी को बहुत कम करता है या उसको ब्रेक कर देता है। कोई भी हैकर पॉइंटर का यूज करके वैल्यू को फाइंड आउट कर सकता है या उसको चेंज कर सकता है या उसको हैक कर सकता है। तो पॉइंटर क्या है, हमारे लैंग्वेज को, हमारी लैंग्वेज की सिक्योरिटी को कम करता है, ठीक है, उसको ब्रेक करता है। आगे है फिर मेरा malloc use for memory allocation. इसमें क्या है, मैलोक वर्ड हम यूज करते हैं सी में मेमोरी को एलोकेट करने के लिए उसकी प्रोग्रामिंग को। इसमें हमारा क्या है, न्यू कीवर्ड। जब हम एक ऑब्जेक्ट बनाते हैं, आप पूरी लाइन लिख दो प्रोग्राम की, बट आपने न्यू नहीं लिखा तो वहां पे मेमोरी एलोकेट नहीं होगा। जब तक आप न्यू वर्ड लिख के और ऑब्जेक्ट क्रिएट नहीं करोगे उसको मेमोरी एलोकेट नहीं होगा। ये जो न्यू कीवर्ड वाला है और मेमोरी एलोकेशन है, हम आगे भी देखेंगे कि ये हम कैसे करते हैं, ठीक है। तो फिलहाल यहाँ पे अभी इतना ही कि जब तक आप ये नहीं लिखोगे नहीं होगा। अगला है मेरा ये जो सी है वो कंपाइलर यूज करता है और जो आपका java है वो इंटरप्रेटर यूज करता है। कंपाइलर इंटरप्रेटर आपको पता ही होगा, आपने BCA के फर्स्ट सेम में पढ़ा होगा या फिर mca के फर्स्ट सेम में पढ़ा ही होगा, दोनों का डिफरेंस। तो इसका क्या है, कंपाइलर प्रोग्रामिंग के पूरे पेज को एक ही बार में ट्रांसलेट कर देता है और इंटरप्रेटर आपका लाइन बाय लाइन यूज करता है।
ठीक है, तो कंपाइलर में क्या है, फॉल्ट को फाइंड आउट कर पाना थोड़ा मुश्किल हो जाता है, बट इंटरप्रेटर में जैसे ही आपका फॉल्ट आएगा तुरंत ही वो उसको शो कर देता है। ठीक है, तो यहाँ पे हमें इसका भी बेनिफिट मिल जाता है। अब इसमें एक और चीज़ है कि यहाँ पे सी के कंपाइलर का फ़ायदा ये है कि ये फास्ट होता है और ये आपका इंटरप्रेटर, ये आपका स्लो होता है, बट स्लो है बट परफॉर्मेंस बेटर है, क्योंकि आपको हर एक लाइन में आपकी गलतियां दिख जाएंगी कि कहाँ पे गलतियां आई या फिर नहीं आई। ठीक है, नेक्स्ट क्लास में मैं ये दो क्वेश्चन को कवर करूंगी। आज हमने इंट्रोडक्शन देख लिया, देखने के बाद अब नेक्स्ट वाली क्लास में मैं ये दो क्वेश्चन कवर करूंगी जो कि आपके फाइव फाइव मार्क्स के पेपर में आए हुए हैं दिसंबर 2015 में। पहला क्वेश्चन है explain the basic feature of object oriented programming language, ठीक है, और दूसरा है why is Java called machine independent language, explain the functionality of JVM. तो हम नेक्स्ट वाले क्लास में पढ़ेंगे oops के बारे में, ठीक है, और java को इंडिपेंडेंट लैंग्वेज क्यों बोला जाता है और जेवीएम के बारे में। ठीक है, ये तीन हमारे टॉपिक आगे हम पढ़ेंगे। तो गाइस आपको आज का इंट्रोडक्शन कैसा लगा, आप प्लीज़ कमेंट बॉक्स में अपने कमेंट दीजिएगा। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ हमें बताइएगा, ताकि आगे मैं और वीडियोस में बनाने के लिए प्रोत्साहित हूँ। और अगर आपको कुछ इसमें एक्स्ट्रा कुछ पढ़ना भी है, आप अपने लाइक्स वगैरह बता सकते हो कि मुझे इस टॉपिक को पढ़ने में इंटरेस्टेड है, तो हम उस पर ज़्यादा और अच्छे से फोकस करेंगे। सो गाइज प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, share करें। देन मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye, take care.